रानी कैसी हो तुम बधाई कुवर के आगमन की बधाई आपको भी बधाई महाराज मिनल दे देखा ना है न प्रभू की लिला आमाप हाँ बड़े कुवर मेरे पेट से अवतर है और प्रभू अपने आप पदहरे प्रभू के आदेश थे बड़े कुवर का नाम विरमदेव और स्वयम प्रभू को हम रामदेव जी कहेंगे खमा गणी खमा खुवर अजमल रा रानी साहिबा हमने प्रभू पैरों के दर्शन किये धन्य हुए रुपल बात बहुत फैला नमत कुछ पी हो पर मैं मा हूँ और वे मेरे पुत्र किसी की नजर लग जाएगी तो सच है रानी माबाप का भाव तो सदार रहेगा अपने पुत्रों पर अपना रुपल जा रानी साहबा के लिए दूद लेगा हाई हाई दूद तो कब का गर्म करने रखा है खुशी ही खुशी में भूल ही गई ते द्वारी का थी आयो गिरधारी मारी काथी आयो गिरधारी उवरा कुणनी दिरुदव धारी उभराता दुद ने उतारी पर्चा पूर्टों अउतारी रे भाई पर्चा पूर्टों माराजा धिराज रानी साहबा दूद उबलने की तैयारी में ही था वहाँ अचानक बालक के हाथ आए और गर्म गर्म दूद का बरतन उतार अद्रुश्य हो गए खमा, घणी खमा मेरी राम देव को धन्य प्रभू धन्य आपने पधार कर हमारा उतार सफल कर दिया रोपल वो हाथ फेलाने वाला और कोई नहीं स्वयम राम देव थे ये समयलो चक्र पर तु रहे जिरे ने समयलो महिमा यप राम पार ये जोने समयलो हारे राम दे मोटा था या ये जोने भकतो उनों करवा बेड़ो पार जय हो कुवर राम दे क्या हुआ बेटा क्यों ऐसे यहां चले आए जा रूपन कुवर के लिए दूद लेया मा मैं दूद ना पियू भाई तू दूद नहीं पियेगा तो तेरे हिस्टे का दूद मैं पिर जाओंगा कुवर सा कहो तो सक्कर वाला दूद लाओ ना अरे पर यू अचानक रूट जाने का कारण मुझे गोड़ा चलाना है अभी बाहर गोड़ा देखाना वे साही कुवर सा अभी तुम छोटे हो बड़े हो जा बात में गोड़े चलाना मा गोड़ा नहीं लादोगे तो में दूद तो क्या अन भी नहीं लूँगा मा रामदे तो सच में रूट गये है अब तीनों बहने लासा, लक्ष्मी और सगुना को बुलाओ, वो तीनों रामदे को मना लेगी वो तीनों शिक्षापार्ट आदा छोड़के कैसे आए? मा, मैंने गरूर जी को वजन दिया है, कि वो मेरे साथ निले गोड़े स्वरूप रहेंगे गरूर जी गबराते है, मुझे निला गोड़ा मंगवाई दियो ने मा कुवर साब, तुम्हारी बाते मुझे समझ नहीं आती, समझ आए यूं बोलो ना आए, कहिते हैं कि राज में दर्जी की मर्जी न चले, पर किसी को खबर भी न पड़े, यूं हम कपड़ा निकाल ले ये राज में से बहुत सा कपड़ा आया है, उपर उपर नया नया हरा कपड़ा सी ले, अंदर पूरा ने चित्रे भर दिये अब यह घोडा चीर के थोड़ा ही कोई देखेगा, क्यों दर्जी ने क्या करा मत की है मेर्या भाई, कुवर सा का घोडा तयार है, अरी वा, ये तो हरा हरा घोडा हाँ, जादुई घोडा, एक दम तयार, कुवर उपर बेठे की तुरत भागेगा, तबड़क, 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 सचे ना कुवर सा मेर्या भाई, यू कटाक्ष्रा करो, केवल भागेगा ही नहीं, घोड़ा उड़ेगा भी सही कुवर सा, सच्चा घोड़ा ओ, तो भी न उड़े, जबकि यह तो कपड़े का घोड़ा है, वह कैसे उड़े दिल के भाव से करो पुकार, तो पुतला चित्रे का बोले, अरे, घोड़े में तो परमबक्त गरूरची वास करेंगे, चलो मेरे साथ करुड़ जी, पधारो और इस गोड़े स्वरूप होके, सदा सर्वदा मेरे साथ रहो मेराई, आने वाले युग में इस हरे गोड़े की, नकलंकी अवतार की निशानी में पूजा होगी मेराई, मैंने कहा था ना, गोड़ा उड़े घबी सही, देख, ये उड़ा मेराई, ये क्या मंत्र दंत्र की है, कि घोड़ा कुवर को आकाश पे ले गया ये राणी साइबा, मैं गरीब दर जी, मंत्र तंत्र क्या जानू, कुवर स्वयम घोड़े को आकाश पे ले गए है पिताश्री, मेराई ने कहा था कि चादूई हरासा गोड़ा एकदम तयार है, चादूई मेराई, ये जरूर कुछ जादू टोना है, तुने कुछ दगा किया है, तुझे अंधरी कुटिया की सजा दी जाएगी रानी साइबा मेराई ने कहा था कि घोड़ा कपड़े का है वह कैसे उड़ेगा और कुवरसा ने कहा घोड़ा उड़ेगा और सच में घोड़ा उड़ा माई बाप मुझे माप करो ए रामदेव में निदोश हूँ मुझे एसी सजा ना करो मुझे बचाओ रामदेव काली कुटिया से बचाईए माँ पिताश्री अब यूँ ही चिंता करते हो रामदेव मेरे लाल तुम ठीक ठागतो हो ना बेटा ये कैसा खेल मेराई दरची को गोड़ा उड़ते देखना था तो गोड़ा उड़ा क्यो मेराई उड़ाना रामदेव मुझे बचाईए सची हकीकत बताईए नहीं तो मुझे काली कुटिया मिलेगी मेराई तुने गोड़े के अंदर मेले चितरे कपड़े डाल गोड़ा बनाया इसलिए दूख सहन करना पड़ा रामदेव आप अंतरिया मी हो मुझे यू के गोड़े के अंदर पूराने कपड़े डालूँगा तो किसे खबर होगी शमा करो कुवर्षा शमा करो पिताश्री मेराई को माफ कर दो ठीक है बेटा मेराई तुझे माफ करता हूँ जय हो कुवराजमल रा जय हो अब कभी भी आनिती नहीं करूँगा खमा कुवर्षा आपको गणी खमा चल बेटा अब तो दूद पी ले रूपल दे, जा, कुवर्शा के लिए दूद दयार कर, जी महाराणी जी मा, दूद पी कर, मे और विरम दे, चड़ी गेन खेलने जाए हाँ, पर बहुत दूर नहीं हाँ हाँ राम दे, भैरवार आक्सस सिमा तक आ जाता है, उस तरप मत जाना ठीक पिताश्री, जल रूपल दे, जल्डी जल्डी दूद दे दे